बोलो सारारा क्या कहने वाँ बोलो सारारा खुली खेल रहे नंदलाल बोलो सारारा बेड़प जी ने पूरे बनारस को दो पंक्तियों में समेठ दिया बेड़प कभी न छोड़िये अनुपम काशी धाम मरे तो गंगा जल मिले जीए तो लंगला आम ये बनारस है और मैं चाहता हूँ कि नजीर बनारसी का सिर्फ एक सेर और प्रिती पांडे डाइरेक्ट माईक तक आ जाएं इनको आपकी तालिया उठाएं कि तेरी मौझूदगी में तेरी दुनिया कौन देखेगा तेरी मौझूदगी में तेरी दुनिया कौन देखेगा तुझे मेले में सब देखेंगे मेला कौन देखेगा जोरदार तालिया माँ बागदेवी वसुधा को नमन करती हूँ बाबा विश्वनाद जी को प्रणाम करती हूँ सभी वरेणी साहित्यकार मंच पर विराजमान है समरिद्ध मंच है मंच के सभी साहित्यकारों को प्रणाम करती हूँ नयाय के मंदिर में आप सब की इस शांदार उपस्थिती को प्रणाम करती हूँ पहली बार यहां आई हूँ तो विशेष इसने हैं आप सभी से चाहूंगी स्वागत समदार भया का भी बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने आप सबके सम्मुक उपस्थित होने का सुवावसर दिया स्वागत प्रभू भोले नाथ के चेड़ों में एक छंद समर्पित करते हुए स्वागत हर हर बंबम गुंज राह चारोर दुनिया जुकाती माथ काशी में विराजे हैं और कालों के भीकाल माहा काल शीव भोला मेरे कालों के भीकाल माहा काल शीव भोला मेरे गौरिवा गड़िश साथ काशी में विराजे हैं एक बार हारन महादेव का उद्धोष करिए उसके बाद अपनी मूल विधा से आप सभी को जोड़ती हूं धरावो धन्य हो जाती जहां सुख धाम आते हैं बढ़े जब पाप धरती पर दिशाए करती हो क्रंदन जनम लेकर अवध में तब प्रभूश्री राम आते हैं जैसे कि आप सभी जानते हैं कि एक नारी शक्ती मंच पर पस्थित हैं पूरी अंतरास्ट पूरी दुनिया में इनका नाम है तो मैं एक छंद दीदी को समर्पित करते हुए आगे बढ़ती हूं नारिया हमारे देश का सदा पढ़ाती माने आज आसमान में विमान भी उड़ाती हैं त्याग पलिदान की सदेव प्रती मूटी रही सिक्षे का महान होके ग्यान भी बढ़ाती हैं तप में जोलीन हुई हुई अनसुय आमातू बनी जो सावित्रियम लोग को हिलाती हैं जी जबाई हुई तो जना है वीर शिवाजी को जना है वीर शिवाजी को होके लक्षमी बाई सत्र वक्ष भेद जाती हैं जी जब आई हुई तो जना है वीर शीवा जी को होके लक्षमी बाई सत्र वक्ष भेद जाती है बहुत बढ़िया बहुत बहुत धन्यवार और जब प्रभु की भात हो और उनके भक्तों की बात ना हो तो चर्चा धुरी रहती है मैं प्रभु श्री राम के रूप के आवरड है तुम्हारे नयन क्या बात है वाह रूप के आवरड है तुम्हारे नयन नेह के शुभु वरड है तुम्हारे नयन हम उन्हें देखा है इनको बड़े प्यार से हम उन्हें देखा है इनको बड़े प्यार से प्रेम के व्या-करण है तुम्हारे नजन और जैसा कि मौसम सुहाना है तो चार पंक्ते इस होली के मौसम में आप सभी को समर्पित करती हूं आज मोसम सुहाना चले आए दिल हुआ है दिवाना चले आए कब तलक मैं जीऊंगी भलास में करके कोई बहाना चले आए करके कोई बहाना चले आए बहुत बहुत आभार चार पंक्तियों रखती हूं होठ हसते रहे आँखे नम हो गई जाने क्या हो गया की मैं गुम हो गई इस तरह प्यार से तुमने देखा मुझे इस तरह प्यार से तुमने देखा मुझे मैं नहीं मैं रही सिर्फ तुम हो गई मैं नहीं मैं रही सिर्फ तुम हो गई धन्यवाद चार पंक्तियां और प्रेशित करती हूं इस होली के मुझे लगता है कि सही बैठेंगी गजब ही काम करते हैं इशारे आँख के तेरे हसी अंजाम करते हैं इशारे आँख के तेरे मुझे बदनाम करते हैं इशारे आँख के तेरे कभी सीधे कभी तिरचे कभी पल के जुका करके हसी अंजाम करते हैं इशारे आँख के तेरे हसी अंजाम करते हैं इशारे आँख के तेरे एक गीत आप सभी के समख्ष प्रेसित करते हैं स्वागत पड़ो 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 देदिये आपको समर्पित करते हैं हे प्राड तुम्हारे चर्णों का शत्षत वंदन मैं करती हूं सौबार जनम लेकर साथी सौबार तुम्ही पे मरती हूं हे प्राड तुम्हारे चर्णों का और पंक्तियानी विदित करती हूं कि अंधियारे ने रस्तारों का विपदाएं भी मुसकाई थी चहूर व्याप्त थी कठिनाई तनहाई ही तनहाई थी मुझ तक आने वाली किरणे बस भान कराती थी इतना सांसों का आना जाना था पर देह सहज पथराई थी मीरा की तरह विश का प्याला अपने अधरों पर धरती हूं सौबार जन मुले कर साथी सौबार तुम्ही पे मरती हूं सौबार तुम्ही पे मरती हो गया कुशल यदि मूर्तिकार नव मूरत गढ़ता जाता है हो गया अंकुरित बीज अगर फिर दिन दिन बढ़ता जाता है मुझे को खण खण में कण कण में छव सिर्फ तुम्हारी दिखती है कब उचि पुता प्रेम उचि पाने से दिन करसा चढ़ता जाता है हो बिम्ब तुम्ही प्रति बिम्ब तुम्ही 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 तुम्ह igglypteraewaldi क्या कहने वढ़ वह वा वा बहुत अच्छा पढ़ो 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 एक आवदी सेङस पढ़ो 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 थोड़ा सा आप लोग मन देंगे तो मुझे भी अच्छा लगेगा क्योंकि इलो कब से लेकर मन बैठें देने के लिए मुझे तक पहुच नहीं पा रहा है आप सभी का मन मैं कोशिश करते हूं एक अवधी गीत की उसके बाद आपके डिमांड एक खोली गीत भी में रखोंगी गीत की बहुत छोटी सी भूमिका है त्योहार का मौसम है और एक महिला अपने पती से जित कर रही है कि मुझे भी आपके साथ चलना है राजधानी में मैं चार पंक्तिया रखती हूं हम पहिरे चुनरिया धानी बलम राजधानी ले आए चला हो पहिरे चुनरिया धानी बलम राजधानी ले आए चला हो ओ संगम नगरिया हमार नई हरवा संगम नगरिया हमार नई हरवा हम जाई के हम जाई के तोह के बखानी बलम राजधानी ले आए चला हो पहिरे चुनरिया धानी बलम राजधानी ले आए चला हो और पंद ने विदित करती हूं कि वो क्या चोटी-चोटी शिकायते कर रही है रोजे बहारी हिया घरवा तु अरवा थक गई ली काज करत यंगना उसरवा थक गई ली काज करत यंगना उसरवा हम कब तक हम कब तक चलाई चोकर सानी बलम राजधानी क्या बात है बाब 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 ली चलाओ पहिरे चुनरी आधानी बलम राजधानी ली आई चलाओ और अगली पंक्तियां रखती हूं कि ग्रामीड परिवेश में कुछ-कुछ चीजों का भाव होता है और क्या भाव होता है सुनिएगा स्वागत बरगर और पिजा अबे तक ना खाई ली संगवा तो हरे पिया हूटल ना गई ली चली कब तक चली कब तक तो हार मन मानी बलम राजधानी ली आई चलाओ और अंति बंद निवेधित करती हूं अंतिम बंद निवेधित करती हूं कि देखें गाओं में अभी भी संसकार दिखता है घूंगट में महिलाएं दिखती हैं लेकिन कभी-कभी इस घूंगट से कुछ-कुछ समस्याएं भी होती है तो अगला बंद निवेधित करती हूं स्वागत है कि कब तक ले पहरी इछे गजलू गरिया कब तक ले पहरी इछे गजलू गरिया मुहवा मुंदत थकी दिन दू पहरी आ हम कब तक हम कब तक भरी कुआ पानी बलम राजधानी लियाई चला हो गरिया दानी लियाई चला हो क्या बात है बहुत बहुत आभार एक छोटा सा होली गीत पढ़ के अपनी वाडी को विराम दूगी देखे जैसे आभी बाईया ने शुरुआत में कहा कि होली मुख्य जो मनाई जाती है वो ब्रज में मनाई जाती है और राधा कृष्ण की होली अपने आप में एक अद्भूत होती है तो मैं उन्हीं को ध्यान में रखते हूँ ये गीत आप सभी को निवेदित करती हूँ सु हुआ हए रहे नंद लाल बोलो, सारा ररा हुलि खेल रहे नंद लाल बोलो, सारा ररा और बंदिविर्थ करती हूँ कि बाजे धोलक मृदंग पिया सब ने भंग और आगे की बंकता नेविजित करती हूं सब देख के दंग एक दूजे का धंग लाल लाल हुए लाल लाल हुए सब गाल बोलो शारा राह ली खेल रहे नंद लाल बोलो सारा रा रा हुली केल रहे नंद लाल बोलो सारा रा रा